हेलो फ्रेंड्स, Quarkus framework सीखने की सीरीज में आज हमारा तैंतीसवां लेक्चर है और आज हम सीखेंगे MicroProfile Metrics in Quarkus. ये एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आप इस चीज को ध्यान से सुनिए क्योंकि ये आपकी लाइफ में बहुत ज्यादा काम आएगा। ठीक है, तो आपको पता है कि आप एक project के अंदर क्या करते हो। ये आपका project है, तो आप इस project के अंदर कई सारे फंक्शंस लिखते हो। ठीक है, आप इसमें डेटाबेस से इंटरेक्शन करते हो, आप किसी दूसरे project की एक्सटर्नल एपीआईज को कॉल करते हो। ठीक है, अब आपको अगर मॉनिटर करना हो कि मेरी एप्लीकेशन के अंदर लोड कहां पे ज्यादा जा रहा है, लोड मतलब कि मान लीजिए कि आपने अपनी एप्लीकेशन के अंदर पचास फंक्शन लिख रखे हैं और आपने हर एक फंक्शन के ऊपर कुछ एनोटेशन लगा दिए, वो एनोटेशन अभी हम डिस्कस करेंगे। तो उसके बाद में आप पूरे के पूरे अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हो कि मेरी एप्लीकेशन के अंदर ये वाला जो फंक्शन है ये कितनी बार कॉल हो रहा है, इस पे कितना लोड आ रहा है, और ये फंक्शन जब कॉल होता है तो ये रिस्पॉन्स रिटर्न करने में कितना टाइम लेता है। तो इस तरह की कई सारी चीजें। और भी मैं बताऊं तो किस रेट पे ये मेथड कॉल हो रहा है, जैसे कि अपन ने पचास रिक्वेस्ट आई है, पचास में से कितनी बार ये मेथड के लिए रिक्वेस्ट आई है। तो इस तरह की कई सारी चीजें जिनसे हम अपनी Quarkus की एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकें, इसको अपन मॉनिटर कर सकें। तो ये आपके project के लिए एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। इससे पिछले वाले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरीके से हम हेल्थ चेक करते हैं, तो वो चीज़ भी आपको अपने project के अंदर इंप्लीमेंट करनी चाहिए। और ये मैट्रिक्स वाला पार्ट भी आपको डेफिनेटली अपने project के अंदर इंप्लीमेंट करना चाहिए, जिससे क्या होगा कि आप अपने project की ओवरऑल हेल्थ, ओवरऑल लोड को ट्रैक कर सके। तो अब आप कहोगे कि सर ये हम कैसे ट्रैक करेंगे, हाँ वो मेन चीज़ है, उस पर चलिए अब हम डिस्कस करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है कि अभी हम थ्योरी के अंदर और ज्यादा जानेंगे, जब मैं आपको एनोटेशन बताऊंगा तब हर एक एनोटेशन का जब मैं मतलब समझाऊंगा तब आपको और चीजें समझ में आ जाएगी। क्योंकि फ्रेंड्स मैंने ये चीज देखी है कि अगर मैं आपको थ्योरी के अंदर बहुत ज्यादा समझाता हूँ ना तो लोग वीडियो को देखते नहीं है। जबकि मेरा मोटिव क्या रहता है कि अगर आपने एक मेरा वीडियो देख लिया तो आपको उस चीज से रिलेटेड कोई भी दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं होती है। तो इसलिए मैं हमेशा बड़े-बड़े वीडियो बनाता हूँ जिससे आपको एक जगह एक बार में सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। लेकिन मुझे मेरे वीडियोज के व्यू से लगता है कि आप लोग शायद इस चीज़ से खुश है या नहीं है। तो चलिए अभी हम थोड़ा सा थ्योरी को छोटा रखते हैं। तो अब हम सबसे पहले जानते हैं कि हम अपने एप्लीकेशन को किस तरीके से मॉनिटर कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें एक डिपेंडेंसी ऐड करनी पड़ेगी, सब वो है स्मॉल आर आई मैट्रिसेज। ठीक है, जैसे ही हम इस डिपेंडेंसी को ऐड करेंगे हमें कुछ एनोटेशन मिल जाएंगे। सबसे पहला एनोटेशन है वो हमें मिलेगा काउंटेड। ठीक है, अब ये एनोटेशन जैसे ही आप किसी मेथड के ऊपर लगाओगे तो हमें ये पता चल जाएगा कि ये मेथड कितनी बार कॉल हुआ है, तो ये काउंट रिटर्न करेगा अपने पास। ठीक है, तो मान लीजिए कि आपकी एप्लीकेशन स्टार्ट हुई नौ बजे, ठीक है, और आपने देखा कि साढ़े नौ बजे तक मेरे इस project में इस मेथड पे कितनी रिक्वेस्ट हिट हुई है, तो आप वो इस चीज को देख सकते हो इस काउंट annotation से। ठीक है, दूसरा annotation आता है हमारे पास टाइम्ड।
इस एनोटेशन को जैसे ही आप लगाते हो तब आपको पता चल जाएगा कि आपका जो ये मेथड है इसको रिस्पॉन्स रिटर्न करने में कितना टाइम लग रहा है, ठीक है। तो इसमें जैसे ही आप इस एनोटेशन को लगाओगे तो आपको लग जाएगा कि मान लीजिए कि हमारे पास 30 बार रिक्वेस्ट आई है तो उसमें मैक्सिमम इतना टाइम लिया था, मिनिमम इतना टाइम लिया था और एवरेज इतना ले रहा है। तो ये सारी चीजें आप मॉनिटर कर सकते हो, ये आप मेथड लेवल पे मॉनिटर कर सकते हो। तो आप सोचिए कितनी बड़ी बात है। उसके बाद में अपने पास आता है कि एट द रेट मीटर्ड, जैसे ही आप इन एनोटेशन को किसी एक मेथड पे लगाओगे, आप ये सारे एनोटेशन एक मेथड पे लगा सकते हो, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। तब आपको पता चल जाएगा कि किस रेट पे आपका ये मेथड कॉल हो रहा है। रेट का मतलब क्या हुआ कि आपके एप्लीकेशन के अंदर 1000 रिक्वेस्ट आई अलग-अलग डिफरेंट काम के लिए, उसमें से कितनी रिक्वेस्ट इस मेथड के लिए आई। मान लीजिए आपका एक फंक्शन है तो कितनी रिक्वेस्ट इस फंक्शन को कॉल करने के लिए आई। तो आप इस चीज को प्रॉपरली मॉनिटर कर पाओगे कि हाँ मेरा ये फंक्शन सबसे ज्यादा कॉल हो रहा है तो मुझे इस फंक्शन को सबसे ज्यादा ऑप्टिमाइज बनाना है। उसके अलावा भी हमारे पास और भी कई सारे एनोटेशन होते हैं, जैसे at the rate gauge, at the rate histogram, ठीक है। इन सब एनोटेशन को हम अपने प्रैक्टिकल के अंदर जाएंगे, लेकिन आपको ओवरऑल थ्योरी में आइडिया लग गया होगा कि हम करने क्या वाले हैं। हम क्या करेंगे कि अपने पूरे के पूरे प्रोजेक्ट को जब हम लाइव कर देते हैं तब हम क्या करेंगे, उसको मॉनिटर करेंगे कि इसमें से किस फंक्शन पे सबसे ज्यादा रिक्वेस्ट आती है, कौन सा कंपोनेंट सबसे ज्यादा कॉल होता है, किस कंपोनेंट को रिस्पॉन्स रिटर्न करने में कितना टाइम लगता है। अगर मान लो कि हमने एक एपीआई बनाई है और हमने एक्सपेक्ट किया है कि ये मैक्सिमम है वो 3 सेकंड का टाइम लेगी, लेकिन कभी-कभी वो 5 सेकंड का टाइम भी ले रही है। तब हमें क्या करना होता है कि उस मेथड के अंदर डीप में जाके उसको और ज्यादा ऑप्टिमाइज करना होता है। अगर आप इन सारी चीजों को एक प्रोजेक्ट के अंदर इंप्लीमेंट करोगे ना, तभी आपका वो प्रोजेक्ट एक रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट बन पाएगा। अदरवाइज आप क्या करते हो, मैं आपका नहीं कह रहा हूं, मैं मेरा भी कह रहा हूं कि शुरुआत में मैं भी क्या करता था कि नॉर्मल हमने फंक्शन लिखा और इसको एग्जीक्यूट किया और हम खुश हो गए कि हमारा फंक्शन आउटपुट दे रहा है। लेकिन ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए। आपको आपकी एप्लीकेशन इतनी ऑप्टिमाइज बनानी चाहिए कि जब सामने वाला इंसान उसको यूज करे तब उसको इतना स्मूथ एक्सपीरियंस हो कि वो, मतलब कि आप समझ रहे हो ना, तो इस चीज को ध्यान दीजिए। तो चलिए अब हम फटाफट चलते हैं अपनी आईडी पे, क्योंकि थ्योरी के अंदर ज्यादा समझाना मुझे नहीं लगता कि यूजफुल है, क्योंकि आप लोगों के रिस्पॉन्स के हिसाब से मैं ये कह रहा हूँ। और अगर आप चाहते हो कि नहीं सर थ्योरी के अंदर हमें और डीप में समझाओ, तब आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, तभी मैं अब थ्योरी के अंदर ज़्यादा समझाऊंगा। अदरवाइज क्या करते हैं कि मैं थ्योरी के अंदर आपको चीज़ें समझाऊंगा, लेकिन अपन आधे आधे घंटे की थ्योरी नहीं रखेंगे, अपन 5 10 15 मिनट की थ्योरी रखेंगे जिसमें आपको चीज़ें सारी समझ में आएगी। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको चीज़ें नहीं समझ में आएगी, आपको चीज़ें सारी समझ में आएगी, लेकिन आप थोड़ा सा मेरी जगह रह के समझिए कि जिस हिसाब से अपने व्यू आते हैं उसके हिसाब से अपने को थ्योरी कम रखनी चाहिए। फिर भी चलिए आपके कमेंट मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, तो उसके बाद में तो चलिए इन सारी चीज़ों को साइड में रखते हैं और फटाफट चलते हैं अपनी आईडी पे और आज का प्रैक्टिकल स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, मैं अब अपनी आईडी पे आ चुका हूँ और चलिए आज का प्रैक्टिकल स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको मेरे प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर दिखा देता हूँ। ये मेरे पास एक सिंपल सा प्रोजेक्ट है। तो सबसे पहले हम इसकी चलते हैं फॉर्म फाइल में, और यहाँ पे जैसा कि हमने डिस्कस किया था MicroProfile Metrics के लिए आपको एक डिपेंडेंसी ऐड करनी पड़ेगी। वो डिपेंडेंसी कौन सी है? Quarkus small R I matrices. तो ये डिपेंडेंसी मैंने पहले ही ऐड करके इस प्रोजेक्ट को सिंक कर लिया है। तो आप भी इस डिपेंडेंसी को अपनी फॉर्म फाइल में ऐड करके इसको सिंक कर लीजिए प्रोजेक्ट को। उसके बाद में हम चलते हैं अपने बाकी प्रोजेक्ट के स्ट्रक्चर पे। तो यहाँ पे मेरे पास मेन के अंदर जावा के अंदर यहाँ डीटीओ के अंदर मेरा पोस्ट वाली क्लास है। ये क्लास मैंने पिछले वाले वीडियो में आपको समझाई कि मैंने क्यों काम में ली है। उसके बाद में हमारे पास एक रिसोर्स क्लास है जिसके अंदर एक सिंपल सा endpoint है हेलो, जो सिंपल सा एक मैसेज प्रिंट करेगा हेलो फ्रॉम Quarkus. तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इस रेस्ट क्लाइंट के बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप इस वेबसाइट पे जाते हो तो ये वेबसाइट आपको कुछ फेक एपीआईज प्रोवाइड करती है जो कि आप अपने प्रोजेक्ट में टेस्टिंग के लिए काम में ले सकते हो। तो हमने क्या किया है कि हमने एक रेस्ट क्लाइंट बनाया जो कि इसको पॉइंट करेगा, और इसकी हमने एक एपीआई को कॉल किया स्लैश पोस्ट को, और ये हमें रिटर्न क्या करेगी, लिस्ट ऑफ पोस्ट रिटर्न करेगी। तो हमने यहाँ पे करा दिया कि ये रिटर्न करेगी लिस्ट ऑफ पोस्ट। अब पोस्ट के अंदर हमारे पास क्या है, एक दो तीन चार फील्ड है। तो ये चार फील्ड हमारे पास यहाँ से आ रहे हैं। तो ये तो हमारा सिंपल सा प्रोजेक्ट है। तो चलिए फिर आज का प्रैक्टिकल स्टार्ट करते हैं। तो आज के प्रैक्टिकल में हम क्या करेंगे, हम अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक करेंगे। ट्रैक करने का मतलब हम उसको मॉनिटर करेंगे कि इसके अंदर कौन सी एपीआई कितनी बार कॉल हो रही है, वो एवरेज रिस्पॉन्स टाइम कितना ले रही है, हाउ कितनी फ्रिक्वेंटली वो कॉल हो रही है, और सबसे ज़्यादा टाइम उसने कब लिया है कॉल होने में, सबसे कम टाइम उसने कब लिया है। तो इस तरीके की कई सारी चीज़ें आज हम मॉनिटर करेंगे। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, कुछ कोड पेस्ट कर रहा हूँ, वो Quarkus की Official Website से कर रहा हूँ, और उसके बाद में मैं आपको लाइन बाय लाइन वो कोड समझाता हूँ। फ्रेंड्स, अब आप ध्यान से देखिए, मैंने एक एपीआई बनाई है जो कि गेट टाइप की है और वो एक नंबर लेगी, ठीक है। और वो नंबर ये रिटर्न क्या करेगी कि वो नंबर जो हमने पास किया वो प्राइम नंबर है या नहीं है। ये लॉजिक हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये लॉजिक कर क्या रहा है, ये सिंपली हमें रिटर्न करके देगा कि जो नंबर हमने पास किया है वो प्राइम नंबर है या नहीं है। इतना काम उसने किया। साथ ही वो एक काम करेगा कि इनिशियली हमने ये माना है कि अभी तक जो हमारी प्रोजेक्ट ने जो हाईएस्ट नंबर कैलकुलेट किया है प्राइम नंबर है या नहीं है, वो दो है। जैसे कि किसी यूजर ने एक पास किया, किसी ने पांच लाख पास किया, किसी ने साठ हजार पास किया। तो हम ये चेक करेंगे कि हाईएस्ट नंबर आज तक हमारे प्रोजेक्ट ने कौन सा highest number prime number calculate किया है। तो इनिशियली मैंने इसकी वैल्यू दो मान ली है, और यहाँ पे मैंने क्या चेक किया है कि जो नंबर यूजर ने पास किया है वो हाईएस्ट नंबर से बड़ा है क्या। अगर बड़ा है तो वो हाईएस्ट नंबर के अंदर सेट कर दो, ठीक है।
और उसके बाद में हमने आउटपुट में प्रिंट करा दिया नंबर इज प्राइम। ओके, तो चलिए सबसे पहले हम इस एपीआई को टेस्ट कर लेते हैं कि ये हमारा आउटपुट सही देती है या नहीं देती है, और उसके बाद में हम आज का प्रैक्टिकल स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं फटाफट इस प्रोजेक्ट को रन कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे प्ले बटन पे क्लिक करता हूँ और थोड़ा सा वेट करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो हमारा प्रोजेक्ट स्टार्ट हो चुका है। तो हम चलते हैं लोकल होस्ट 8080 पोर्ट पे और यहाँ पे पास करते हैं स्लैश क्यू स्वेगर यू आई और यहाँ पे एक नंबर पास करते हैं। जैसे कि मैंने नंबर पास किया 11, तो आपको पता है 11 नंबर प्राइम नंबर है। ये क्या आ गया हमारे पास, get head can not have body. अच्छा अच्छा, तो एक काम करते हैं, आप यहाँ पे इसने क्या किया है, अच्छा इसमें हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा पाथ पेराम, आप यहाँ पे लिखिए नंबर और इसको आप पोस्ट कर दीजिए। ठीक है, चलिए अब हम दोबारा इस प्रोजेक्ट को रिफ्रेश करते हैं। तो हमारा प्रोजेक्ट रिलोड हो रहा है, थोड़ा सा वेट करते हैं। तो फ्रेंड्स हम दोबारा से इसको हिट करते हैं, यहाँ पे अपन पास करते हैं 11 और एग्जीक्यूट करते हैं और अब की बार हमारे पास आ गया 11 इज ए प्राइम नंबर। अब आप बताइए अभी तक हमने हाईएस्ट नंबर कितना पास किया है, 11 पास किया है। अब इस चीज को अपन ट्रैक रखने के लिए अब मैं पास करता हूँ यहाँ पे एक लाख बाईस। ठीक है, अब चेक करते हैं कि ये नंबर प्राइम नंबर है या नहीं है। तो क्या आ गया, this is not a prime number, it is divisible by 7। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये प्राइम नंबर नहीं है। चलिए ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि अब हम मॉनिटर करते हैं। क्या मॉनिटर करते हैं कि हमारी वेबसाइट के ऊपर कितने लोगों ने आज तक इस प्राइम नंबर वाले मेथड को हिट किया है, इस मेथड ने कितना टाइम लिया रिस्पॉन्स देने में, या वगैरह वगैरह हजार तरह की चीजें। एवरेज टाइम कितना लगा है, कम से कम टाइम के अंदर इसने कितने कम से कम टाइम में रिस्पॉन्स दे दिया है, ज्यादा से ज्यादा इसने कितना टाइम लिया है, ये सारी चीजें। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आ जाना है और अब सबसे पहले आपको पहला एनोटेशन इसके ऊपर लिखना है, वो कौन सा है, एट द रेट काउंटेड। ठीक है, और ये Counted annotation आपको इस वाले से लेना है, O R G dot micro profile से। तो ये क्या आ गया, इसको मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। अब आपको यहाँ पे दो चीजें पास करनी पड़ेगी, नेम एंड डिस्क्रिप्शन। तो आप नेम पास कर दीजिए काउंट of check prime number. Okay, आप यहाँ पे नेम कुछ भी पास कर सकते हो, तो ये मैंने पास कर दिया। अपन यहाँ पे अंडरस्कोर लगा देते हैं दो। उसके बाद में यहाँ पे अपन डिस्क्रिप्शन में लिख देते हैं how many times this method is called, और आप simply this API is called भी लिख सकते हो। तो हम यहाँ पे मेथड स्लैश एपीआई लिख देते हैं। तो हमने सबसे पहला annotation at the rate counted लिखा है। अब अगर हम इस लेवल पे अपने प्रोजेक्ट को रन करते हैं तब हमें आउटपुट में क्या देखने को मिलेगा कि मान लीजिए कि हमने आज प्रोजेक्ट लॉन्च किया है और अगले 30 मिनट के अंदर हमारे इस प्रोजेक्ट के अंदर 160 रिक्वेस्ट आ चुकी है प्राइम नंबर कैलकुलेट करने के लिए, तो वो 160 आपको काउंट दिखेगा। अब ये जरूरी कहाँ पे कि मान लीजिए कि आपने अपने एप्लीकेशन के अंदर 500 मेथड बना रखे हैं जो अलग-अलग काम करेंगे, कोई इवन नंबर निकाल रहा है, कोई ऑड नंबर निकाल रहा है, कोई प्राइम नंबर निकाल रहा है, इस तरीके से। अब आपको पता है कि आपके प्रोजेक्ट के ऊपर सबसे ज्यादा रिक्वेस्ट जो प्राइम नंबर वाले मेथड है उसी के ऊपर आ रही है, तो आप क्या करोगे, उस एक मेथड को स्केल करोगे या फिर उसको ऑप्टिमाइज करोगे, या हजार तरह की चीजें होती है, आप कुछ भी कर सकते हो अगर आपको पता है कि हमारे प्रोजेक्ट के अंदर कहाँ पे लोड आ रहा है। ठीक है, साथ ही साथ मैं एक और एनोटेशन काम में ले लेता हूँ, टाइम्ड, और इसके अंदर भी हमें दो चीजें पास करनी पड़ेगी, नेम, तो ये पता नहीं कुछ मेरी आईडी में थोड़ी सी गड़बड़ है, आईडी में तो गड़बड़ नहीं है, इसको मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पे आप नेम पास कर दीजिए, टाइम टेकन अंडरस्कोर, आप यहाँ पे कुछ भी वैलिड नाम पास कर सकते हो आपके बिजनेस की नीड के हिसाब से, और यहाँ पे लिख देता हूँ। तो अब आपने क्या किया कि दो एनोटेशन को लगा दिया है। ठीक है, अब चलिए हम एक बार इस लेवल पे अपने प्रोजेक्ट को रन करके देखते हैं कि हमें आउटपुट में क्या मिलता है। तो उसके लिए क्या होगा कि सबसे पहले आप इस प्रोजेक्ट को रिफ्रेश कर लीजिए यहाँ से, क्योंकि वहां से तो रीलोड हो चुका है अपना, क्योंकि लाइव रीलोडिंग का फीचर इनेबल है। अब चलिए हम पहली बार इसको हिट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पास किया है जीरो। ठीक है, एग्जीक्यूट करते हैं, हमें only natural number can be prime number. चलिए ठीक है, अब हम पास करते हैं दो, आउटपुट में देखते हैं टू इज प्राइम. ठीक है, अब हमने पास किया तेरह, थर्टीन इज प्राइम. अब हमने पास कर दिया two thirty three two one, execute किया, it is not a prime number, it is divisible by eleven. तो हमने क्या किया, तीन चार रिक्वेस्ट पास किए। अब आप यहाँ पे आइए और यहाँ पे टाइप कीजिए local host slash eight zero slash Q slash मैट्रिसेज और स्लैश एप्लीकेशन। अगर आप सिंपल मैट्रिसेज पास करते हो तो आप देखिए आपके पास बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन आएगी। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ब्ला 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 ब्ला, तो आप इतनी सारी इंफॉर्मेशन को देख के तो चकरा जाओगे कि यहाँ पे सीपीयू कितना लिया है ये वो, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है। अपने को वही इन्फॉर्मेशन देखनी है जो हमने अपने एप्लीकेशन के अंदर इनेबल की है। तो आप इस पाथ पे चले जाइए, slash Q slash matrices slash application और एंटर कीजिए। अब आप यहाँ पे देखिए आपको इन्फॉर्मेशन दिख रही है कि how many time this API is called, check prime number, total is 4.0 ये वो, लेकिन आपको ये थोड़ा सा पढ़ने में कन्वीनियंट नहीं है। तो चलिए इसको हम जेसन फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो जेसन फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या करना है, इसको कॉपी कर लेना है और अब आप या तो पोस्टमैन पे आ जाइए या फिर वीएस कोड के अंदर ये एक्सटेंशन इनेबल कर लीजिए और यहाँ पे न्यू रिक्वेस्ट पे क्लिक कीजिए। सिंपली हम कर क्या रहे हैं, हम यहाँ पे हेडर के अंदर पास करेंगे कि हमको आउटपुट है वो एप्लीकेशन जेसन में दिखाएं। तो अब आप देखिए जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तब आप देखिए हमारे पास आउटपुट कितने अच्छे तरीके से दिख रहा है कि आज तक हमने count of check prime number इस मेथड को हमने 4 बार एग्जीक्यूट किया है और यहाँ पे आप देखिए कि मिनिमम टाइम इसने इतना लिया है। अब आपको समझ में नहीं आ रहा कि ये टाइम दिख कैसे रहा है, ये तो seven three eight double zero ये मिली सेकेंड है, सेकेंड है, क्या है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप यूनिट काम में ले सकते हो। तो उसके लिए आप यहाँ पे आइए और यहाँ पे टाइप कीजिए यूनिट, यहाँ पे आप टाइप कीजिए मेट्री यूनिट्स डॉट मिली सेकेंड, ठीक है। अब आपको पता चल जाएगा कि आपके रिक्वेस्ट को हैंडल करने के लिए कितना सेकंड टाइम लिया गया है। तो अभी क्योंकि हमारा प्रोजेक्ट रिफ्रेश हो चुका है तो अब मैं अगर इसको हिट करता हूं तो आप देखिए हमारे पास आउटपुट में क्या आता है, सारा कुछ जीरो आ गया। क्यों? क्योंकि अब हमारा प्रोजेक्ट दोबारा से रिलोड हो चुका है, तो सारा डाटा रीसेट हो चुका है। तो अब क्या होगा कि हमें दोबारा से इसको हिट करना पड़ेगा। तो चलिए इसको हिट करते हैं, ट्राई आउट। सबसे पहले 1 पास किया, फिर मैंने 33 पास किया, फिर मैंने कुछ ऐसे नंबर पास किए, फिर अपन कुछ और नंबर पास कर देते हैं। तो इस तरीके से हमने 4-5 रिक्वेस्ट हिट कर दिए। अब मैं अगर यहाँ पे आता हूँ और इसको सेंड करता हूँ तो आप देखिए हमारे पास आ गई कि हमने 4 रिक्वेस्ट भेजी है। अब आप सोचोगे कि सर ये 4 ही दिखा रहा है हमेशा। चलिए इसको एक बार और हिट करके मैं आपको दिखा देता हूँ। सॉरी, ये नंबर हमने पास किया। अब मैं अगर इसको सेंड करता हूँ तो आप देखिए हमने 5 रिक्वेस्ट भेजी है। आपको शायद दिख रहा होगा, अगर ये फॉन्ट छोटा दिख रहा है तो शायद मेरे पास यहाँ पे बड़ा करने का तो ऑप्शन नहीं है। चलिए मैं कोशिश करता हूँ। हाँ, अब आप यहाँ पे देखिए, अब ये क्या हो रहा है, देखो मजाक सा चल रहा है ना यहाँ पे।
यहाँ पे अब आप देखिए कि हमने पांच बार हिट किया था, ठीक है। अब यहाँ पे टाइम का अपने पास आ गया। अब आप देखिए हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट तरह का टाइम आ रहा है, P ninety nine, minimum, maximum, mean. ये तीन तो आपको समझ में आ गया कि मिनिमम टाइम इतना लिया था इस एपीआई ने, कितना, zero point zero seven two two milli second. यहाँ पे नाइन मिली सेकेंड लिया था, मीन इतना आ गया। अब ये P ninety, P nine nine, standard deviation, ये सब क्या होता है, इन सब के लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे दूंगा, वहां पे जाके आप इन सबको पढ़ सकते हो, क्योंकि अभी मैं आपको समझाऊंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। तब आपको दो एनोटेशन तो समझ में आ गए। अब चलिए हम अपना तीसरा एनोटेशन सीखते हैं, वो है एट द रेट मीटर्ड। उस एनोटेशन का काम क्या है कि हमारे प्रोजेक्ट के अंदर ये मेथड कितना फ्रिक्वेंटली एग्जीक्यूट हो रहा है। जैसे कि हमारे प्रोजेक्ट के अंदर पाँच सौ रिक्वेस्ट आई, पाँच सौ रिक्वेस्ट में से इस मेथड के लिए कितनी रिक्वेस्ट आई, ठीक है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे लिखना है एट द रेट मीटर्ड, और सबसे पहले मैं इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ, पता नहीं, हाँ ठीक है। अब आप यहाँ पे लिखिए मीटर्ड अंडरस्कोर, यहाँ पे आप ये लिख दीजिए, आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, how frequent this API is called, ठीक है। अब चलिए हमारा प्रोजेक्ट आई थिंक दोबारा से रिलोड हो चुका है, तो हम वापस चलते हैं अपने स्वेगर वीआई पे, उसको थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स भले ही आपको अभी ये चीजें इतनी काम की नहीं लग रही होगी, लेकिन असल प्रोजेक्ट के अंदर जो भी मैं इस प्लेलिस्ट में बना रहा हूँ वो सारी चीजें काम आती है। तो आप इसको इग्नोर मत कीजिए कि ये पता नहीं क्या सिखा रहे हैं, इसका क्या काम आएगा, हमको क्या करना है, कि ये मेथड कितनी बार कॉल हुआ है। नहीं, आपको करना है, क्योंकि आज आपने प्रोजेक्ट बना दिया, कल को मान लो कि वो फेमस हो गया है, तब आपको आपका प्रोजेक्ट स्केल करना होता है। तो स्केल करने का मतलब क्या होता है कि आप इस प्रोजेक्ट को डिवाइड कर दो और जो एपीआई आपकी सबसे ज्यादा कॉल होती है उसको आप एक अलग माइक्रो सर्विसेज बनाओ और उसको ऐसे सर्वर पे डिप्लॉय कर दो जो बहुत फास्ट है, और जो एपीआई आपकी बहुत कम कॉल होती है उसको आप थोड़े हल्के सर्वर पे डिप्लॉय कर दो। तो ये सारी चीजें हमारी लाइफ के अंदर काम आएगी अगर आप एक सक्सेसफुल डेवलपर बनना चाहते हो। तो चलिए अब मैं यहाँ पे पास करता हूँ वन टू, यहाँ पे अपन ने ये पास कर दिया, और अब यहाँ पे अपन ने ये पास कर दिया, ये पास कर दिया, ठीक है, कुछ और पास कर देते हैं, और ये पास कर दिया। चलिए इतनी रिक्वेस्ट बहुत है। अब चलिए हम चलते हैं यहाँ पे और इस एपीआई को वापस से हिट करते हैं और अब की बार देखते हैं हमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है।
तो हमने सात रिक्वेस्ट भेजी है, मिनिमम इतना टाइम लगा था और मैक्सिमम इसको इतना टाइम लगा है। इसका मतलब क्या हुआ कि मान लो कि सात रिक्वेस्ट आई, सात रिक्वेस्ट में तो एक रिक्वेस्ट ऐसी थी जो 0.138 सेकंड में ही पास हो गई, यानी कि 138 सेकंड में ही हमने रिस्पॉन्स रिटर्न कर दिया, ये मिली सेकंड है सॉरी। और एक रिक्वेस्ट ऐसी थी जिसको 26 मिली सेकंड लग गए टाइम देने में, सॉरी रिस्पॉन्स देने में। अगर मैं इसके नीचे आऊं तो आप यहाँ पे देखिए मीटर्ड आ गया, तो यहाँ पे आप देखिए mean rate, one time rate, five minute rate, ये सब रेट है कि किस रेट पे आपकी ये एपीआई हिट हो रही है। तो अभी मैं आपको ये सारी चीजें नहीं समझा रहा हूँ, जब आप इस चीजों को अपने प्रोजेक्ट के अंदर इनेबल करोगे तब आपको ये सारी चीजें धीरे-धीरे समझ में आ जाएगी, क्योंकि अभी मैं आपको समझाऊंगा तो आपके लिए चीजें कॉम्प्लेक्स हो जाएगी। बस आपको अभी ये जानना है कि हमारे पास कौन-कौन से एनोटेशन होते हैं, उनका क्या यूज होता है, और बाकी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे ही दूंगा जिससे आप वहां जाके डीप के अंदर इनको पढ़ सकते हो। तो अब मैं आपको एक और एनोटेशन बताता हूँ, वो है एट द रेट गोज्ड। तो ये इस चीज को मेजर करता है कि अपने पास आप किसी भी चीज का हाईएस्ट रिकॉर्ड रख सकते हो कि आज तक हाईएस्ट रिक्वेस्ट इतनी गई थी, या हमारे पास इतने यूजर आए थे पैरेलली, या पचास तरह की चीजें। तो अभी आपको ये एनोटेशन डीप में जाने की जरूरत नहीं है, बस आपको पता होना चाहिए इस एनोटेशन को कैसे काम में लेना है। लेकिन जब आप रियल वर्ल्ड के project के अंदर काम करोगे उस टाइम पे आपको इस एनोटेशन को किस तरीके से यूज करना है वो समझ में आ जाएगा। तो अभी के वीडियो में आप सिर्फ, आप सिर्फ इस एनोटेशन को यूज में लेना सीखो, इसका आउटपुट भले ही आपके समझ में ना आए लेकिन इसको यूज में लेना सीखो। अब आप कहोगे कि सर आप तो इस पूरे वीडियो में यही कह रहे हो कि बाद में काम आएगा, बाद में। देखिए अभी आप क्या कर रहे हो, Quarkus सीख रहे हो, तो Quarkus सीख रहे हो तो आपको सारी चीजें अभी नहीं समझ में आएगी, क्योंकि अभी ये जो चीजें चल रही है ये एडवांस चीजें हैं। एडवांस इन द सेंस कि ये आपके प्रोजेक्ट को रोबस्ट बनाती है, आप अपने प्रोजेक्ट की हेल्थ को ट्रैक करते हो। तो ये सब जब आप अपने कॉलेज प्रोजेक्ट बनाओगे वहां पे काम में नहीं आएगी, लेकिन जब आप इंडस्ट्री के अंदर जाओगे उस टाइम भी ये सारी चीजें काम आएगी। तो अभी सिर्फ आप अपने दिमाग के अंदर रखिए कि अगर अपन इंडस्ट्री के अंदर काम करते हैं कहीं ऐसी बात आ जाए कि यार अपने प्रोजेक्ट को आपकी हेल्थ चेक करनी है या आपके फंक्शन को ट्रैक रखना है कि कौन सी एपीआई कितनी बार कॉल होती है, तब आपके दिमाग में आइडिया आ जाएगा कि यार मैंने तो ऐसी चीज पढ़ी थी, पढ़ी थी तो चलिए अब इसको अप्लाई करते हैं, तब आपको चीजें ज्यादा समझ में आती है। तो अभी आप इस चीज को सिर्फ दिमाग में ये रखिए कि ऐसी चीज भी कुछ होती है, MicroProfile Metrics नाम की चीज भी कुछ होती है, इसका ये, ये काम होता है। असल के अंदर इसको हम कैसे प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करेंगे वो एक बार आप साइड में रखिए, ठीक है। तो चलिए एक लास्ट एनोटेशन जान लेते हैं, एट द रेट गोज्ड। अब इस एनोटेशन का काम क्या होगा कि ये अभी अपने इस प्रोजेक्ट के अंदर हम क्या करते हैं, प्राइम नंबर पास करते हैं, तो ये ट्रैक करेगा कि आज तक हाईएस्ट प्राइम नंबर कितना पास किया गया था, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक नया मेथड बना लेना है। और याद रखिए जिस भी मेथड के ऊपर अपन at the rate gauge annotation लगा देते हैं वो हमेशा लॉन्ग टाइप का डेटा ही रिटर्न करेगा, उसके अलावा कुछ भी रिटर्न नहीं करेगा। तो आप यहाँ पे लिखिए पब्लिक Long get H I G H E prime number, और यहाँ पे आप रिटर्न करा दीजिए highest prime number so far. ठीक है, अब क्या होगा कि हम इस मेथड को कॉल नहीं करेंगे, लेकिन ये मेथड ऑटोमेटिकली कॉल होगा और अपने को ट्रैक दे देगा। तो उसके लिए आपको यहाँ पे लिखना है गोज्ड, सॉरी ये गोज है, और इसको इंपोर्ट कर लीजिए आप कि क्या हो रहा है, और आप यहाँ पे लिख दीजिए हाईएस्ट प्राइम नंबर रिक्वेस्ट, और यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हो कि what is the highest prime number calculated so far. आप यहाँ पे फार लिखिए, प्राइम नंबर लिख दीजिए, ठीक है। और ये क्या आ गया, एच आई जी एच। तो चलिए हमने इसके ऊपर एनोटेशन लगा दिया है। अब इस हाईएस्ट प्राइम नंबर के अंदर हम यहाँ पे वैल्यू सेट ही कर रहे हैं। तो आप देखिए हम इस मेथड को कहीं पर कॉल नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये मेथड ऑटोमेटिकली कॉल होके हमको इसका आउटपुट दिख जाएगा। कहाँ पे दिखेगा, अपने मैट्रिक्स वाले यूआरएल पे। तो चलिए अभी इस लेवल पे अगर मैं इसको हिट करता हूँ तो आप देखोगे हमारा प्रोजेक्ट रिफ्रेश हो चुका है, तो सारी वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो अब आप देखिए आपके पास सारी वैल्यू जीरो हो गई। तो चलिए अब हम उसको दोबारा से हिट करते हैं। ट्राई आउट पे क्लिक करता हूँ, दो, दो रिक्वेस्ट भेज दी मैंने, तीन, चार, पाँच, छः। अब मैं अगर इसको हिट करता हूँ तो आप देखिए हमने छह बार रिक्वेस्ट की, ये मिनिमम मैक्सिमम टाइम ये आ चुका है। और आप यहाँ पे देखिए कि अपने पास आ गया हाईएस्ट प्राइम नंबर रिक्वेस्ट टू आई है, तो ये तो गलत आ गया क्योंकि हमारी वैल्यू अपडेट होनी चाहिए। तो चलिए कोड में देखते हैं कि हमारे पास हाईएस्ट नंबर यहाँ पे सही क्यों नहीं आया।
तो फ्रेंड्स हमारा कोड सही है। अब यहाँ पे आप देखिए कि हम यहाँ पे चेक करें कि highest prime number so far, तो अभी तक जो हमने नंबर पास किया उसमें से हाईएस्ट दो ही था, दो ही था इन द सेंस अगर मैं यहाँ पे पास करता हूँ नंबर एक, आप हाईएस्ट प्राइम नंबर आप मुझे 11 है, ठीक है। तो अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो अब आप देखिए, अगर मैं अब इस लेवल पे इसको हिट करता हूँ तो आप देखिए हमने 4 रिक्वेस्ट हिट किए और हाईएस्ट प्राइम नंबर में 11 आ चुका है। अब मैं अगर यहाँ पे 22 पास करता हूँ तो आपको पता है कि यह हाईएस्ट नंबर है लेकिन हाईएस्ट प्राइम नंबर नहीं है। तो आप देखिए अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ, वापस इसको हिट करता हूँ तो हमारे पास रिक्वेस्ट 5 हो गई लेकिन हाईएस्ट नंबर 11 ही है। लेकिन अब मैं अगर यहाँ पे 31 पास करता हूँ, सॉरी यहाँ पे 31, तो अब हमारे पास क्या आना चाहिए, हाईएस्ट प्राइम नंबर में 31 आना चाहिए। तो देखते हैं, तो आप देखिए 31 आ चुका है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अब मैं अगर यहाँ पे चेक करता हूँ, मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ 222, तो नंबर तो हाईएस्ट ये है। अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ लेकिन हमारे पास ये नंबर चेंज नहीं होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये ट्रैक रखने के लिए है। अब हमने वो मेथड कहीं कॉल नहीं किया है लेकिन ये ऑटोमेटिकली कॉल हो गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं समझता हूँ कि आपको ये MicroProfile Metrics समझ में आ गई होगी। अगर आपको 100% समझ में नहीं आई है तो भी आप इस वीडियो को दो बार देखिए और दिमाग के अंदर ये चीज बैठा लीजिए कि ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है, और जिस दिन आपको ये प्रैक्टिकली करने की जरूरत पड़ेगी उस दिन आपको ये सारी चीजें एक रफ्तार में क्लियर हो जाएगी। तो चलिए अभी के लिए मुझे अलविदा कीजिए, अपन मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको कोई भी चीज़ पे डाउट है या फिर आप कोई भी नया वीडियो चाहते हैं तो आप डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, अपन उसके ऊपर भी काम करेंगे। Bye bye, take care.